Kannauj जिले में रिश्तों को शर्मसार कर देने वाला सनसनीखेज मामला सामने आया है, जहाँ एक कलयुगी बहन ने अपने प्रेमी के साथ मिलकर अपने सगे भाई की हत्या कर दी और उसके बाद पुलिस को गुमराह करती रही। बताया जा रहा है कि कुछ दिन पहले ठटिया थाना इलाके के खैरनगर पुलिस के पास एक खून से लथपथ लावारिश लाश पड़ी हुई मिली, जिसको लेकर गाँव में सनसनी फैल गई। आनन फानन में ग्रामीणों ने इसकी सूचना पुलिस को दी। वहीं मामले की सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची पुलिस ने घटना स्थल का जायजा लिया और शव को नहर से बाहर निकाला। साथ ही पुलिस ने हत्या का खुलासा किया है। पुलिस ने मामले का खुलासा करते हुए बताया कि आरोपी बहन का किसी युवक के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा था, जिसमें युवती का भाई बाधक बन रहा था, जिसको लेकर युवती ने प्रेमी के साथ मिलकर भाई की हत्या की साजिश रच डाली और चाकू से गोदकर भाई को मौत के घाट उतार दिया। उसके बाद भाई के शव को नहर में फेंक दिया।
पंद्रह सितंबर को गंगनहर में एक मोटरसाइकिल सुबह में डूबी हुई मिली थी। सौ नंबर पे सूचना आई थी और उस सूचना के बाद जब पुलिस वहाँ पर पहुँची तो वहाँ पे रक्त के भी निशान थे सड़क पे। तो ये ये आशंका व्यक्त की गई थी कि यहाँ पर कोई अपराध हुआ है और घटना किसी को मार करके नहर में डाला गया था। फिर इसमें मोटरसाइकिल को निकलवा करके जब ज्ञात किया गया तो मोटरसाइकिल ये बलराम नाम का व्यक्ति है, गाजीपुर थाना इंदरगढ़ का रहने वाला, उसकी थी और उसके आधार पे डेड बॉडी की तलाश शुरू की गई। डेड बॉडी दूसरे दिन जो एसडीआरएफ है उसके सहयोग से बरामद हुई और पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया था। तो उसको बुरी तरह मार करके उसको नहर में फेंका गया था। उस पर बहुत चोट के निशान थे चाकुओं के। घटना के बारे में उसकी, उसके परिवार के लोगों ने ये एफआईआर दर्ज कराई थी कि उसकी जो मृतक व्यक्ति है उसकी बहन को इलाज कराने के लिए वो लेके जा रहा था और वहीं पर दो अज्ञात लोगों मिले थे जो परिचित थे और उन्हीं लोगों ने ये घटना कारित की थी।
फिलहाल पुलिस ने परिजनों की तहरीर पर मामला दर्ज कर दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है और मामले की जाँच की जा रही है। Punjab Kesari टीवी के लिए Kannauj से नित्य मिश्रा की रिपोर्ट।